नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 55 इयर्स प्लस फोर्थ मंथ की हो चुकी है। अब एक एक करके इनके पाम का एनालिसिस करते हैं, इनके हाथ में क्या खासियतें हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां थोड़ी सी भी ऊपर हो तो ऐसे लोग समय पर जो निर्णय लेना होता है, ये काफ़ी समृद्ध व्यक्ति का पाम है, पर फिर भी मैं ये शब्द यूज़ कर रहा हूँ। ये दो उंगलियां जब ऊपर रहती है तो जो समय पर निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है कि मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। ये पाम पूरा स्क्वायरिश है, बहुत मेहनती होते हैं ऐसे लोग, मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते। अंगूठा कार्य इच्छा शक्ति तो बताता है, पर नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता है व्यक्ति का। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। उंगलियाँ कहीं ना कहीं पॉलिटिकल इंटरेस्ट वाली है। इस तरह की जब उंगलियां रहती है, मैं ये नहीं कहता कि व्यक्ति पॉलिटिक्स में पार्ट लेता है इस तरह की उंगलियों वाला, पर जब इलेक्शन का समय रहता है तब इनकी जो भावनाएं रहती है वो चरम पर रहती है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। दोनों उंगलियां लगभग सेम है। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। पर सब कुछ सुनहरा होता है ऐसा नहीं होता, हाथ में बहुत सारे माइनस पॉइंट भी है। दिया तले हमेशा कहीं ना कहीं अंधेरा होता ही है, वैसा इनके हाथ में भी है। ये देखिए, ये जब भी आपकी जो जीवन साथी की लाइन होती है या मैरिज लाइन, इस तरह का फोर्क बने, ये खास कर ध्यान रखो, ये फोर्क तो दोनों अलग दिशा में सोचते, कोई एक उत्तर की तरफ सोचता है तो एक दक्षिण की तरफ सोचता है। बातों में कभी एक सामंजस्य बिठा ही नहीं पाते जीवन साथी, ये एक माइनस पॉइंट रहता है।
यहाँ पर एक फिश साइन आपको दिख रही है, ये बिजनेस माइंडेड बनाती है व्यक्ति को। ये पैसा नहीं देती, ये केवल बिजनेस माइंडेड बनाती है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन। और ये पार्ट थोड़ा सा भी दबाओ तो व्यक्ति मन की भावनाओं को व्यक्त नहीं कर पाता परिवार के सामने, बिजनेस में, और उसके बाद याद आता है मुझे ये वस्तु बोलनी थी, ये रह गई। और ये पार्ट जब उभार होता है तो व्यक्ति छोटा भी कार्य करे तो उसका मन करता है मेरा नाम होना चाहिए। ये भावना इनके प्रबल रहती है। इनके हाथ में बहुत अच्छी सुंदर यश वाली साइन है, ये देखिए। तो ऐसे लोगों को जीवन में यश अच्छा खासा प्राप्त होता है, ये यश दिलाती है। एक छोटा सा आप स्क्वायर साइन देखते होंगे, मैं क्लोजअप में दिखाऊंगा। ये व्यक्ति के जीवन में मल्टी सिटी का काम रहता है और इनका मल्टी सिटी का काम है। बहुत बड़ा स्क्वायर तो नहीं है, पर ये इतना स्क्वायर भी व्यक्ति को मल्टी सिटी का काम देता है और इनके जीवन में ये कार्य है। मुझे पता है ये क्या काम करते हैं, इन्होंने जो बताया वो बता रहा हूँ। तो ये मल्टी सिटी का काम करवाती है। ये जो लाइन होती है, ऐसे लोगों के जीवन में बड़े-बड़े लोग संपर्क में आते हैं, यानी अपनी जो कैपेसिटी होती है उससे भी बड़े-बड़े लोग इनके जीवन में संपर्क में आते हैं। अब इनकी साइनों की ओर बढ़ते हैं। ये देखिए कितनी सुंदर साइन यहाँ पर बनी हुई है। एक ये साइन है इनके हाथ में, एक मुझे लगता है ये निकाल नहीं पाए, एक यहाँ पर भी होने के पूरे आसार है। मैंने कई फोटो में इनको कहा कि आप एनर्जी लगाकर फोटोग्राफी करिए, पर ये दे नहीं पाए। अगर दे पाते तो चार चांद लगते। एक और संकेत दिख रहे इनके हाथ में यहाँ पर भी। और सन लाइन पर जब कोई भी फिश साइन होती है और पतली होती है, अगर ये इस तरह की हो तो बहुत ज़्यादा धन देती है, बहुत ज़्यादा धन। और कहीं ना कहीं ये निकाल नहीं पाए, क्योंकि एज हो जाने के बाद व्यक्ति सीधा हाथ नहीं रख पाता, बहुत सारी टेक्निकल एरर होते हैं, हमारी भी मेहनत बढ़ जाती है। तो ये एक माइनस पॉइंट रहा, नहीं तो आप लोगों को ये वस्तु देखने मिल जाती। अब एक यहाँ पर भी साइन है जो मैंने ऑलरेडी दूसरे फोटोग्राफ में ली हुई है, ये यहाँ पर भी है।
ये छोटी सी है पर दिख रही है तो बताना फर्ज है। एक यहाँ पर स्टार भी नजर आ रहा है, ये व्यक्ति को ये भी यश दिलाता है। और ये square sign clear cut square है, बहुत बड़ा नहीं है पर छोटा है। और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह ये लोग अपने जीवन में रहते हैं। एक ट्रायंगल भी है, ये व्यक्ति को मन की इच्छा पूरी करवाता है। ये क्या पर भी है। तो उस फोटोग्राफ में हम कहीं गलती कर रहे थे दूसरी जगह पर, इस फोटोग्राफ में यहाँ पर है, सॉरी ये साइन है। एक फोटोग्राफ और है, एक यहाँ पर बनी हुई है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है। पर ये या तो ये साइन है इनके हाथ में यहाँ पर, या फिर यहाँ पर भी चांसेस पूरे हैं इस तरह की साइन के, पर ये निकाल नहीं पाए, उतनी क्लियरिटी दे नहीं पाए। कंटिन्यू चलने वाली फेट लाइन है तो कंटिन्यू प्रोग्रेस करते रहेंगे और क्या अप डाउन रहेगा इनके जीवन में उसका भी हम निरीक्षण करेंगे इनके हाथ में। अभी इनकी उम्र 55 हो गई है तो उस लाइन पर आएंगे तब बताएंगे, फेट लाइन पर आऊँगा तब। और ये जब लाइनें इस तरह से चलती है तो चार लाभ देती है। पॉलिटिकल लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, सरकारी लाभ, और जो भी कार्य करते बड़े स्तर का करते। तो कई लोगों को चारों लाभ प्राप्त होते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाभ प्राप्त होता है। मैंने जैसे कहा कि दिया तले अंधेरा होता है, वैसे इनके हाथ में भी एक अंधेरा जो पहले दिखा चुका, ये दूसरा। ये जब जुपिटर माउंट आपका खराब होता है तो पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं रहती है जीवन में। और ये जिक्र मैं कर चुका हूं और इन्होंने एक्सेप्ट भी किया है।
कंटिन्यू चलने वाली लाइन व्यक्ति को नीचे गिरने नहीं देती और ऐसा खराब समय इनके हाथ में है भी नहीं। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, ये व्यक्ति को palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी, धार्मिकता और मल्टीपल इनकम के स्रोत, ये चारों वस्तुएं व्यक्ति को देती है। और यहाँ पर एक छोटा सा ट्रायंगल भी बन रहा है, ये व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ कराता है और न भी हो तो भी आम लोगों से ज़्यादा ये लोग समृद्ध रहते हैं। अंदरूनी मंगल मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा अच्छा है, एक व्यवस्थित अंदरूनी मंगल है तो शारीरिक ऊर्जा बहुत ज़्यादा नहीं होगी। ये लाइनें जब रहती है तो व्यक्ति को नींद से रिलेटेड इश्यू रहता है, माइंड लाइन के ऊपर ही है। और ये लाइनें व्यक्ति को दो माइनस पॉइंट देती है, या तो भाई की ओर से, जीजा की ओर से या पिता की ओर से कभी ना कभी आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ता है, या रेवेन्यू डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर होते हैं उनके द्वारा भी हमारे जीवन में डिस्टर्बेंस आता है। बाकी बाहरी मंगल बहुत ज़्यादा अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। अब यहाँ पर एक ट्रायंगल दिख रहा है, ये व्यक्ति को या तो कवि बनाता है या विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। अब इन्होंने जो बिजनेस बताया, मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, पर जो बिजनेस बताया उसमें ट्रायंगल में विदेश से धन प्राप्ति के योग वाला बिजनेस नहीं दिखा, पर ये विदेश से धन प्राप्त करवाता है, करवाता है और करवाता है, और ये क्लियर कट ट्रायंगल है। तो ये मैं इनसे कंफर्म करूंगा कि इसका आपके जीवन में इसका क्या लाभ हुआ है। चंद्र पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति का विदेश से संबंध आता है, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है और एक अच्छी सी बुध रेखा भी है और एक मनी ट्रायंगल भी बन रहा है, जो फिश साइन वालों को न भी बने तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता। शुक्र पर्वत अच्छा है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, लग्जरियस लाइफ का शौक, ये सारी वस्तुएं शो करती है। अभी इनकी हृदय रेखा को देखे तो हृदय रेखा के लिए कहीं ना कहीं इस फोटोग्राफ का सहारा लेना पड़ेगा हमें। शुरुआती जीवन में ये गुस्से वाले होंगे या फिर हृदय रेखा इनकी यहाँ से शुरू हो रही है और उस शुरुआती जीवन में थोड़े से आदर्शवादी रहे होंगे और उसके बाद कमर्शियल बन गए होंगे तीस इकतीस के आसपास से। और सुबह उठकर पैसा कैसे कमाना, कामुक भावना और कभी-कभी फिजिकल बनना यानी हाथ पैर उठाना, ये लक्षण व्यक्ति में रहते हैं।
और ह्रदय रेखा कहीं ना कहीं डबल चल रही है, तो झंझटों भरा जीवन रहता है, एकदम फ्री रहकर पर्सनल लाइफ नहीं जी पाता, कोई ना कोई आपाधापी लगी रहती है व्यक्ति के जीवन में। और यहाँ पर देखें तो ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में लाइन होती है और ये फ्लर्ट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन और जीवन रेखा के बीच में गैप है। ये लोग बहुत ज़्यादा जिद्दी होते हैं, बहुत ज़्यादा, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद ही नहीं आता, अपने मन के मालिक होते हैं। पर जब परिवार को ज़रूरत पड़ती है तो सबसे पहले ये लोग खड़े रहते हैं। और यहाँ पर कहीं पर ये माइंड लाइन दो तीन बार टूट रही है, पर ये हाथ सीधा ना होने के कारण मैं एज नहीं निकाल पाता, तो वहाँ तक व्यक्ति सीरियस नहीं होता। और उसके बाद ये माइंड लाइन सीधी चली और अप टू एंड तक जा रही है और ये नींद का प्रॉब्लम देती है व्यक्ति को। तो जैसे जैसे माइंड लाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं, शुरुआत में दो तीन बार टूटी है, यानी तीस साल तक में, या समझिए पच्चीस साल या तीस साल तक में ये टूटी होगी, तीन बार, दो से तीन बार टूटी है, तो कोई ना कोई ऐसी घटनाएं घटती है जो हमारे माइंड को पूरा चेंज कर देती है और उसके बाद ही व्यक्ति सीरियस बनता है जीवन के प्रति। अब जैसे दिया तले अंधेरा मैंने बताया, तो दो माइनस पॉइंट तो बता दिए, अब तीसरे पर आते हैं। समृद्धि नो डाउट इन्होंने अपने मुंह से बताई है, पर केवल समृद्धि से नहीं चलता, कहीं ना कहीं दूसरे डिस्टर्बेंस भी होते हैं। ये देखिए, ये तेईस के आसपास एक राहु रेखा ने काटा, उसके बाद 25 से लेकर 27 के बीच में तीन से चार राहु रेखाएं थी कंटिन्यू, और ये 19 में शादी की रेखा इनके जीवन में। उसके बाद 27 से लेकर 32 तक उसमें भी छोटी छोटी राहु रेखा है, तो बीच बीच में डिस्टर्बेंस आते ही रहे होंगे इनको। फिर 32 के बाद 35 में है, फिर 37 में है, फिर 41 तक भी छोटी छोटी राहु रेखाएं है और 41 की भी राहु रेखा है। उसके बाद 47 की राहु रेखा और एक बहुत बड़ा ऑफशूट, और उसके बीच में भी छोटी छोटी राहु रेखाएं थी। तो बीच बीच में कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस आता ही रहा होगा। 47 के ऑफशूट के बाद मैं ये निकाल देता हूँ सारी लाइनें।
फिर ये ऑफशूट एक छोटी सी 49 के आसपास है और 52 के आसपास नियर एंड डियरर और एक ऑफशूट भी 53 के आसपास है, तो कोई ना कोई सफलता भी इनको जीवन में मिली होगी। उसके बाद एक 55 में राहु रेखा का काटी और उसके आसपास भी नियर एंड डियरर की डेथ है। उसके बाद 59 में एक ऑफशूट है और एक छोटी सी राहु रेखा है। अब उसके बाद 58 या 59 से इनकी तबीयत थोड़ी सी नरम गरम रहेगी अप टू छः साल या पाँच साल। तबीयत दमदार नहीं रहेगी इनकी, क्योंकि वेवी है इनकी जीवन रेखा। और उसके बाद वापस अच्छी बन रही है और धीरे धीरे फिर अच्छी बन रही है। तो ये कंडीशन है। अब चलते हैं इनकी धन रेखा पर। जब किसी व्यक्ति के हाथ में इस एज तक इतनी दमदार धन रेखा नहीं थी, पर ये थर्टी या थर्टी वन से ये दमदार रेखा बनी और ये जब टच करती है माइंड लाइन को और स्टॉप होती है, तो ऐसे लोग परिवार को एक बार तो विदेश यात्रा पर लेकर जाते, मिनिमम एक बार, मैक्सिमम कितनी बार भी। उसके बाद एक कट लगा थर्टी सिक्स में, एक कट लगा इनको थर्टी एट में, एक कट लगा फोर्टी सिक्स में और एक वर्तमान में भी ये कट लगा। ये ऐसा लगा था कि जैसे इन्वेस्टमेंट की लाइन है, पर ये वर्तमान पीरियड में कट इस फोटोग्राफ में दिखा क्लियर। और जब भी कोई धन रेखा सीधी नहीं चलती तब तक इतना प्रोग्रेस नहीं होता। जब धन रेखा सीधी होती है तभी प्रोग्रेस जीवन में आता है। ये 46 का कट, और ये देखिए इस कट को देखने के लिए कितनी बारीक आवश्यकता पड़ी। ये यहाँ से लाइन आ रही है और ये कट कर दी, और ये घाटा इनको जा भी चुका है, इनको नुकसान गया है। और एक नुकसान इनको ये और एक नुकसान यहाँ पर, ये इतने नुकसान इनको बड़े लेवल के बैठे होंगे। उसके बाद धन रेखा व्यवस्थित चल रही है और यहाँ से एक और लाइन निकल रही है और पैरेलल दूसरी भी है, तो यहाँ पर इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, ये लाइन आएगी 58 के आसपास, 12 महीना कहीं ना कहीं थोड़ा सा बंधन लगेगा और छोटा सा खर्चा लगेगा इनको।
ह्रदय रेखा होगी तो पारिवारिक खर्च आएगा या कोई इन्वेस्टमेंट होगा, और अगर ये हृदय रेखा नहीं होगी और कोई दूसरी लाइन होगी तो हल्का सा नुकसान जाएगा, इतना बड़ा नुकसान नहीं, इस जगह पर गया इतना नहीं। तो 99% तो ये हृदय रेखा का ही पार्ट है, तो ये इन्वेस्टमेंट कराएगी। ये एज होगी 57 से 58 के आसपास, और यहाँ पर थोड़ा सा ये कहीं ना कहीं बिजी रहेंगे, इतना इन्वॉल्व नहीं रहेंगे बिजनेस में। उसके बाद वापस ये धन रेखा उत्तम तरीके से चल रही है और साइड में भी बहुत सारी रेखाएं, इन्वेस्टमेंट से इनकम की बहुत सारी रेखाएं हैं, तो ज़्यादा प्रॉब्लम इनके हाथ में है नहीं आगे चलकर। हाँ, ये एक कट इनको परेशान करेगा, थोड़ा सा नुकसान देगा, और ये एज होगी लगभग उस समय 62 63 के आसपास, पर इतना बड़ा नुकसान नहीं है जो ये गया। ये बहुत छोटी पतली सी लाइन है जो काट रही है, तो थोड़ा सा आर्थिक नुकसान तो देगी, बाकी एंड तक धन रेखा चल रही है, तो ज़्यादा चिंता करने वाला हाथ नहीं है। हाँ, तबीयत का जो मैंने बताया इनके, उसको भी हम देखने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर ये ऑफशूट के बाद इतना पीरियड, इतना धन, ये जो जीवन रेखा होती है उसकी चाल अच्छी नहीं नज़र आ रही है, तो नरम गरम रहेगी तबीयत, उसके बाद वापस कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये पाँच एक साल इनके जीवन में नरम गरम चलेंगे। ये 60 के बाद का के आसपास का पीरियड रहेगा। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।